नमस्कार दोस्तों, आपका Infusion Notes के यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। दोस्तों, अभी आपको पता ही है, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा CET ten plus two की परीक्षा आयोजित करवाई जा रही है। चार और पाँच तारीख को आयोजित हो चुकी है, चार और अभी ग्यारह तारीख को और आयोजित होगी। तो ये दो दो शिफ्टों में आयोजित हो रही है परीक्षा। ये जो आप स्क्रीन पर जो पेपर देख रहे हैं, ये है जो कल जो Evening Shift में जो परीक्षा आयोजित हुई थी 5 फरवरी को, इसका ये पेपर है। और इसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस क्वेश्चन का क्या आंसर रहा है, तो आप अपने पेपर का मिलान यहाँ से कर सकते हो। इसके अलावा जिन मेरे प्यारे साथियों की 11 तारीख को परीक्षा आयोजित होने वाली है, उनसे एक विशेष आग्रह है कि अभी जो लास्ट में 4 और 5 तारीख को ये जो पेपर हुए हैं, ये पेपर एक बार अवश्य पढ़ कर जाएँ। क्वेश्चंस बार बार रिपीट हो रही हैं, हो सकता है 2 4 5 क्वेश्चन मिल जाएं, तो ये अपने बेनिफिट की बात है। चलिए, ज़्यादा समय मैं आपका नहीं लूँगा। इसके अलावा मैं आपके साथ अभी कल एक क्लास और शेयर करूँगा, एक क्लास और बनाऊँगा। उसमें क्या बताऊँगा आपको कि Infusion Notes में से कितने क्वेश्चन मैच हुए, वो मैं आपको विथ प्रूफ यहाँ पर बताने वाला हूँ, तो वो भी आप देख सकते हैं। जिन मेरे प्यारे साथियों ने नोट्स खरीद रखे हैं वो भी यहाँ देखें, और जिन्होंने अभी तक नोट्स नहीं लिए हैं वो भी देख सकते हैं कि Infusion Notes में से कितने क्वेश्चन मैच हुए थे। अभी हमारी टीम इस पर रिसर्च कर रही है और करीब 100 प्लस क्वेश्चन है जो 150 में से मिल रहे हैं। तो ये बहुत ही एक अच्छी बात है अपने लिए कि हमारे नोट्स में से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। चलिए, पहला क्वेश्चन है दोस्तों अपने सामने, छिहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर राष्ट्र के नाम अपने संबोधन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस वर्ष तक विकसित भारत की घोषणा करी थी? मोदी जी ने कहा था कि भारत है विकसित हो जाएगा, विकासशील के बजाय विकसित हो जाएगा। तो ये आपके सामने अलग-अलग चार ऑप्शन हैं, 2044, 2046, 2047, 2040। तो इसका करेक्ट आंसर ये है दोस्तों 2047। चलिए, इसके बाद में एक आपके सामने क्वेश्चन नंबर 2 है, इसमें एक पैराग्राफ दिया है, read the following passage and answer question in the following. इस पैराग्राफ को आपको पढ़ना है और उसके बाद में राइट आंसर देना है। क्वेश्चंस में ये देखिए यहाँ पूछा गया है, choose the most important idea of the passage from option below. तो इसमें आपका जो है B option, always keep occupied with noble true and ideal, ये आपका सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 3 की अपन बात करें, मत्स्य संघ को बृहत राजस्थान में किस समिति की सिफारिशों पर मिलाया गया था? मत्स्य संघ था उसको बृहत राजस्थान में किसकी सिफारिश पर मिलाया गया था? तो इसका दोस्तों सही आपका राइट आंसर रहेगा शंकर राव देव समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शांति और अहिंसा विभाग गठित करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना? कौन बना था? राजस्थान। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर आप देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच की अपन बात करते हैं। इसमें ये दिया हुआ है Gregor Mendel use space plant for, ये यहाँ पर कट रहा है, जनरेशन है क्या है, एक्सप्लेशन, ये आप इसमें देख सकते हो। ये देखिए ग्रेगर मेंडल ने आनुवांशिक प्रयोग के लिए पादप का, किस पादप का प्रयोग किया था? तो इसका सही आंसर है आपका दोस्तों पाइसम सेटाइम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्टेमिस वन नामक अंतरिक्ष मिशन लॉन्च किया गया, कब किया गया और किसके द्वारा किया गया? तो इसमें पूछा है किसके द्वारा किया गया, नासा के द्वारा किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा ग्राम पंचायत की आय का स्रोत है? चार ऑप्शन आपके सामने है, बिक्री कर, संपत्ति कर, आय कर और भूमि कर। तो इनमें आपका राइट आंसर है दोस्तों भूमि कर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलिए राजस्थान के कितने जिलों में डांग क्षेत्र विकास कार्यक्रम लागू किया जा रहा है? तो वो कितने जिले हैं दोस्तों? आठ जिले हैं। सी ऑप्शन आपका इसमें सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी लोह अयस्क की किस्म है? हेमेटाइट। कौन सी है? हेमेटाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में निम्नलिखित में से कौन सा पुल रूस तथा यूक्रेन को जोड़ने वाला लिंक है? तो ये देखिएगा केरच ब्रिज। क्या है? केरच ब्रिज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने सामने, क्या राज्यपाल राज्य के विधानमंडल के सत्र में रहने के दौरान अध्यादेश जारी कर सकता है? अब आपसे पूछा गया है कि अध्यादेश जारी कर सकता है क्या, तो ऑप्शन अलग अलग हैं, हाँ, ना या राष्ट्रपति की पूर्वानुमति से। तो इसमें आपका दोस्तों सही आंसर होगा नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का पांचवा संस्करण किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? तो ये है करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, ये मध्य प्रदेश में हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक में कौन सा उपसर्ग है? प्रत्येक जो शब्द है इसमें कौन सा उपसर्ग है? तो उपसर्ग और प्रत्यय के बारे में पूछा गया है, तो इसमें प्रत्येक को अगर अलग अलग कर दें तो प्रति प्लस एक होगा, तो इसमें आपका प्रति है जो उपसर्ग है।
सॉरी पर उपसर्ग है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौदामिनी का शब्द रूप है, सौदामिनी है, इसका शब्द रूप क्या है? तो इसका सही शब्द रूप देखिएगा, ये आपका रहेगा सौदामिनी, सौदामिनी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर्मदा के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? नर्मदा कहाँ पर सबसे ज़्यादा बनाए जाते हैं? नर्मदा कहाँ पर बनते हैं? टोंक जिले में। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस रियासत में रघुवर दयाल गोयल ने 1942 में प्रजामंडल की स्थापना करी थी? तो उस जिले का क्या नाम है, उस रियासत का क्या नाम है? बीकानेर रियासत नाम है। अभी ये बीकानेर जिले के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोर का पर्यायवाची नहीं है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, इसमें पूछा नहीं है तो ज़्यादातर कैंडिडेट क्या गलती कर बैठते हैं, मयूर, केकी, सारंग, ये क्या है, इसके पर्यायवाची हैं, और नहीं की जगह वो है पढ़ लेते हैं तो वहाँ क्या हो जाता है, गलत क्वेश्चन हो जाता है। तो इसलिए आपको ये देखना है, नहीं क्वेश्चन नेगेटिव क्वेश्चन है तो इसमें आपको ये बताना है केसरी है जो मयूर का, इसका मोर का पर्यायवाची नहीं है। चलिए आगे वाला क्वेश्चन अपन देखते हैं। ये देखिए, जयपुर के किस दुर्ग में तोपें बनाने का कारखाना है? तो उस दुर्ग का नाम है दोस्तों जयगढ़ दुर्ग। क्या नाम है? जयगढ़ दुर्ग। अगला क्वेश्चन है, ग्रेफाइट में विभिन्न परतें एक साथ आयोजित रहती है, किसके कारण से रहती है? सहसंयोजक बंध की वजह से एक जगह रहती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैचों की एक श्रृंखला दी गई है, मैचों की श्रृंखला में कबड्डी टीम द्वारा बनाए गए अंक इस प्रकार हैं। एक मैच हो रहे हैं टूर्नामेंट, उसमें कबड्डी की टीम द्वारा जो अंक बनाए गए हैं वो इस प्रकार हैं। टीम द्वारा बनाए गए अंकों की माध्यिका क्या है? तो माध्यिका इसकी सही है दोस्तों बारह। कितनी होगी? बारह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेलों 2022 में भारत ने पदक जीते, कितने पदक जीते? इकसठ पदक जीते थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही विकल्प का चयन कीजिए जिसमें लुप्त अक्षर उसी क्रम में हो। एक आपको सीरीज दी हुई है, इसमें बीच बीच में क्या है, अक्षर छोड़े गए हैं, तो आपको इसको पूरी बनाना है। तो आप ऑप्शन डी है आपका, ये सही आंसर होगा। ये बी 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 ये आप इसमें डालते रहोगे तो ये आपकी एक पूरी श्रृंखला बन जाएगी और एक सही शब्द बन जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम वर्ष कब लागू हुआ था? तो इसमें आपसे ईयर पूछा है सीधा सीधा, तो उन्नीस सौ बहत्तर में ये लागू हुआ था।
चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, प्रसिद्ध बम नृत्य राज्य के किस जिले से संबंधित है? बम नृत्य कहाँ पर किया जाता है? भरतपुर जिले में किया जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। इधर वाला क्वेश्चन अपन साथ में देख लेते हैं, जिससे ज़्यादा समय आपका नहीं लगेगा। क्वेश्चन में पूछ रहा है जिला न्यायाधीश नियुक्त किए जाते हैं, किसके द्वारा नियुक्त किए जाते हैं? जिले में जिला न्यायाधीश राज्यपाल के द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, इधर देखिएगा, पेंटेड मापदंड में क्या सम्मिलित नहीं है? क्या सम्मिलित नहीं होता है? प्रकाशित आंकड़े। क्या है आपका राइट आंसर? क्या है? प्रकाशित आंकड़े। इधर देखिएगा question, choose the correct option, आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। तो ये देखिएगा इसमें क्या है, send to potential suppliers of goods and services, ये आपका क्या है, राइट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं, हिमालय की निम्नलिखित चोटियों में से जो नेपाल में नहीं है, क्या पूछ रहा है? नहीं है। ये तीन चोटियां तो नेपाल में स्थित हैं और एक चोटी नहीं है, तो कौन सी नहीं है? कोमेट है, वो नहीं है। इधर वाला क्वेश्चन देखिएगा, महिला पोशाक पोमचा किस अवसर पर पहना जाता है? पोमचा किस अवसर पर पहना जाता है? तो आजकल की लड़कियों को तो ये भी पता नहीं होगा पोमचा होता क्या है, कब पहना जाता है। तो अपनी माताएं दादी हैं उनसे आप पूछेगा, वो आपको बता देंगे कि पोमचा कब पहना जाता है। तो जब शिशु का जन्म होता है उस समय पोमचा पहना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल एक समिति की अनुशंसा पर करता है, जिसका अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन होता है? कौन होता है प्यारे दोस्तों? मुख्यमंत्री। कौन होता है? मुख्यमंत्री। चलिए अगला क्वेश्चन इधर से देखते हैं, किस प्रकाशीय परिघटना के द्वारा सफेद प्रकाश का विभाजन सात संगठक वर्णों में होता है? कितने वर्णों में होता है? सात। उसका नाम क्या है? वर्ण विक्षेपण। क्या नाम है? वर्ण विक्षेपण। चलिए अगला क्वेश्चन है, ये देखिएगा, यदि त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज पी क्यू आर तथा त्रिभुज ए बी सी त्रिभुज आर पी क्यू के सर्वांग सम नहीं है तो निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है? तो ये तीन तो क्या हो रहे हैं? सत्य हो रहे हैं। ऑप्शन बी है वो आपका असत्य है, यानी कि बी सी बराबर पी क्यू नहीं है, तो ये क्या है? असत्य है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपका यहाँ पर थोड़ा सा क्लियर नहीं दिखाई दे रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो इसमें दोस्तों अहिंसा शब्द मेरे को दिखाई दे रहा है, तो वो आपका होगा, आप क्वेश्चन में आप मैच कर लेना एक बार अहिंसा शब्द। और ये भी नदियों वाला कोई है क्वेश्चन, तो इसमें भी एक क्लियर दिखाई नहीं रहा। जोजरी नदी है कोई ऐसा कुछ है तो वो आपको देख लेना है। इसके अलावा अपन बात करते हैं सरफेम डायनामिक रेम, रेम से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो इसमें आपको क्या करना है, कंप्यूटर का क्वेश्चन है, तो इसमें आपका ये होगा सिंक्रोमोनस डायनेमिक रैम होगा, तो ये आपका राइट आंसर है, तो ये आप देख लेगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान संशोधन प्रक्रिया दी गई है? तो कौन से अनुच्छेद में दी गई है? अनुच्छेद 368 में, 368 में ये दी गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्तचाप को संतुलित रखने से निम्नलिखित में से किस व्याधि से बचा जा सकता है? अगर आपका रक्तचाप सही रहता है, संतुलित रहता है, बैलेंस रहता है, तो आपको हृदयघात यानी हार्ट अटैक की बीमारी नहीं होगी। अगर आपका ब्लड सही सर्कुलेट हो रहा है, सही कंट्रोल में है, तो आपको हार्ट की बीमारी नहीं होगी। चलिए एक क्वेश्चन इधर देखते हैं। भारत सरकार ने खाली जगह छोड़ के दिया कि टीबी मुक्त भारत का लक्ष्य निर्धारित किया था। भारत सरकार ने कब तक, किस साल तक टीबी मुक्त भारत का एक सपना लिया था, निर्धारित किया था, एक लक्ष्य बनाया था, तो वो क्या है 2025 तक, कि भारत 2025 तक क्या है टीबी मुक्त हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, complete the following sentence choosing the correct preposition. Preposition पूछा है इसमें, इंग्लिश का क्वेश्चन है, तो इसमें आपको बताना है। इसमें आपका ये दोस्तों होगा, इसमें पूछा है I somehow manage to walk, और इसमें जो खाली जगह छोड़ी उसमें आपका ऑप्शन आएगा एक्रोस। क्या आएगा? एक्रोस आएगा। तो ये आपको देखना है। एक क्वेश्चन और है इंग्लिश का ही, choose the word which are nearly opposite in the meaning the underline words. तो आपको देखना है, इसमें आपका होगा कन्फर्म। क्या होगा? कन्फर्म। चलिए एक क्वेश्चन और अपन देखते हैं, इसमें ये गणित का क्वेश्चन है। पंद्रह संख्याओं का औसत चालीस है, उनमें प्रथम आठ संख्याओं का औसत तीस और अंतिम आठ संख्याओं का औसत पचास है, तो बताओ आठवीं संख्या का मान कितना होगा। गणित का क्वेश्चन है, सीधा सीधा आंसर आपका है चालीस होगा। चलिए आगे अपन देखते हैं नेक्स्ट पेज में, ये देखिएगा यहाँ भी एक इंग्लिश का क्वेश्चन आपका, fill the blank with the correct determiner choosing the from option below. नीचे ऑप्शन दिया है, डिटरमाइनर से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो इसमें आपका होगा ए लिटिल। क्या होगा? A little. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल्कोहल और जल के मिश्रण को सबसे अच्छी तरह से अलग किया जा सकता है, परबाजी आसवन विधि के द्वारा अलग किया जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, रमन मैग्सेसे पुरस्कार विजेता इला भट्ट जिनका 2 नवंबर 2022 को निधन हो गया की स्थापना के लिए जानी जाती है, उन्होंने किसकी स्थापना की थी, किसके लिए जानी जाती है? तो ये है सेवा, सेवा भाव की स्थापना उन्होंने की थी, सेवा एक संस्थान की, तो इसके लिए जानी जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, choose the correct Hindi translation of the following word from the given option memo. तो इसका सही आंसर आपको दोस्तों ज्ञापन, क्या है? ज्ञापन। अगला क्वेश्चन कंप्यूटर का क्वेश्चन है, स्पेस देकर पूछा गया है, कंप्यूटर डिवाइस मुख्य रूप से हार्ड कॉपी प्रदान करने के लिए उपयोग में आता है, तो प्रिंटर होगा इसमें। प्रिंटर से अपन क्या करते हैं, कंप्यूटर में अगर प्रिंट देते हैं, कमांड देते हैं, प्रिंटर निकालना अपना को, तो प्रिंटर के माध्यम से अपन हार्ड कॉपी निकाल सकते हैं। सॉफ्ट जो अपना जो भी कंटेंट लिखा है उसको प्रिंटर के माध्यम से निकाल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी चित्रशैली गीत गोविंद पर आधारित चित्रों के लिए जानी जाती है? तो कौन सी जानी जाती है? मेवाड़ शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा नदी की कौन सी नदी बाएं किनारे की सहायक नदी नहीं है? बाईं ओर से आने वाली नहीं है सहायक नदियां। गंगा में बहुत सी सहायक नदियां मिलती है, लेकिन इसमें कंडीशन दी है कि गंगा नदी की कौन सी नदी बाएं किनारे की सहायक नदी नहीं है। तो गंडक, कोसी, घाघरा ये तो बाएं किनारे की सहायक नदियां हैं, लेकिन यमुना नदी है वो बाएं किनारे की सहायक नदी नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक व्यक्ति का रक्त ए बी माइनस है तो कौन उसे रक्तदान कर सकता है? तो ये रक्त वाला क्वेश्चन हर शिफ्ट में पूछा गया है, तो आपको ब्लड से रिलेटेड जो भी टॉपिक है उसको क्लियर करना है। उसमें से क्वेश्चन हर जो भी अभी तक एग्जाम हुई है उसमें से पूछा गया है। तो आगे अपन देखते हैं, तो इसका सही और राइट आंसर है दोस्तों A minus, B minus, O minus और ए बी माइनस वाला है। ए बी माइनस वाले को डोनेट कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस समिति की सिफारिश पर उन्नीस सौ अट्ठावन में राजस्थान उच्च न्यायालय की जयपुर बेंच को समाप्त कर दिया गया था? तो उस समिति का नाम है दोस्तों सत्यनारायण राव। क्या नाम है? सत्यनारायण राव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, choose the appropriate one word, one word से रिलेटेड है, तो इसमें आपका जो राइट आंसर होगा आर्किटेक्ट। क्या होगा? आर्किटेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में जिप्सा जिप्सम का उत्पादन सर्वाधिक होता है? तो राजस्थान में बात की जाए सबसे ज़्यादा जिप्सम कहाँ पर होती है? बीकानेर जिले में होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से उस संख्या समूह का चयन कीजिए जो संख्या समूह दो ग्यारह छप्पन के समान हो। तो विकल्प का चयन आपको करना है दो ग्यारह छप्पन के समान हो उसका, तो आप देख लीजिएगा क्या है, तीन सोलह इक्यासी, सॉरी सात पैंतीस सत्तर। चलिए <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं, राष्ट्रीय मरु उद्यान कहाँ पर स्थित है? राष्ट्रीय मरु उद्यान कहाँ पर स्थित है? जैसलमेर और बाड़मेर जिले के अंदर स्थित है, तो ये आपको ध्यान देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लिश का क्वेश्चन है। इंग्लिश के क्वेश्चन भी ऐसे अच्छे खासे पूछे गए हैं, तो आपको ये देखने हैं। Choose the correct option given below. एक ऑप्शन दिया है पैसिव से चेंज इनटू पैसिव, पैसिव से रिलेटेड है, तो इसका आपका सही आंसर है दोस्तों she was given a clock. इसका सही आंसर क्या है? She was given a clock. Next question है, अर्धचालक गुणों के कारण कंप्यूटर, टीवी आदि में उपयोग की जाने वाली अधातु है, उस अधातु का नाम क्या है? सिलिकॉन। क्या नाम है? सिलिकॉन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में डॉक्टर सविता बेन अंबेडकर अंतर्राज्यीय विवाह योजना के अंतर्गत जोड़ों को कितना इनाम दिया जाता है? जो अंतर अंतरजातीय जो विवाह होते हैं, अंतरजातीय विवाहों के अंदर सरकार ने घोषणा कर रखी है इनाम के रूप में, तो वो कितनी राशि आपको मिलने वाली है? पाँच लाख रुपए अगर आप अंतरजातीय विवाह करते हो, कोई लड़का हो या लड़की हो, अगर एक दूसरे की कास्ट मैच नहीं हो रही हो, अंतरजातीय विवाह हो, तो उसमें आपको पाँच लाख रुपए सरकार के द्वारा इनाम के रूप में दिए जाएंगे। चलिए निम्नलिखित में से अकर्मक क्रिया का वाक्य चुनना आपको। अकर्मक क्रिया कौन सी है? जब वैसे ऑप्शन आपके दिए हुए हैं, वह श्याम से पत्र लिखवाता है, पूजा पूजा कर रही है, हेमलता हंसती है, माताजी कपड़े धो रही है। तो इसका सही ऑप्शन आपका है दोस्तों होगी हेमलता हंसती है। ये क्या है? अकर्मक क्रिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में बहुउद्देशीय सिंचाई परियोजना परवन निर्माणाधीन है? निर्माणाधीन है तो कहाँ पर है वो? झालावाड़ जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं, इधर से देखिएगा, ये देखिए इंग्लिश सॉरी तेंदुआ पुनर्वास कार्यक्रम शुरू किया गया है, कहाँ पर किया गया है? जयपुर जंतुवाले से किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस उपकरण में एक बेलनाकार ड्रम होता है जिसे एक फोटो रिसेप्टर कहते हैं? क्या कहते हैं? Laser printer. दोस्तों मैं आपको बता दूं, अभी जो कल एग्ज़ाम हुई है या उससे पहले चार तारीख को जो एग्ज़ाम हुई थी, उसमें हमारी टीम ने कुछ क्वेश्चंस निकाले हैं, मैच किए थे हमारे नोट्स में से करीब हंड्रेड प्लस क्वेश्चंस मैच हुए हैं। उनमें भी एक खास बात यह है कि जो 10 से 12 क्वेश्चन, 15 क्वेश्चन जो भी पूछे गए हैं करंट अफेयर के, उनमें 10 क्वेश्चंस हैं जो हम रोज़ इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पे पोस्ट करते हैं, बच्चों के साथ फ्री में शेयर करते हैं, उसमें से पूछे गए थे। अगर आपने हमारे चैनल इंस्टाग्राम को या यूट्यूब को सब्सक्राइब नहीं किया है, फॉलो नहीं किया है तो ज़रूर करें। वहाँ पर आपको डेली करंट अफेयर है जो फ्री में उपलब्ध करवाया जाएगा और अच्छे खासे क्वेश्चन हमारे करंट अफेयर में से मिल रहे हैं। चलिए आगे अपन बात करते हैं, सेम्बोलापुंग किस खेल से संबंधित है? अगला क्वेश्चन यही है, तो उस खेल का क्या नाम है? भारोत्तोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन वर्ष 2000 सॉरी कितने में स्थापित हुआ था? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में स्थापित हुआ था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सामान्य मानव नेत्र के लिए दूर बिंदु क्या होगा? 25 सेंटीमीटर और अनंत के बीच में होगा। जो नॉर्मल जिसकी आंख होती है, किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होती आंख में, तो उसके लिए क्या निर्धारित होता है? 25 सेंटीमीटर से वो आराम से देख सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेमानंद बिरवाल राज्य के प्रथम आदिवासी मुख्यमंत्री थे, कौन से राज्य के थे? ओडिशा के। कौन से के थे? ओडिशा के। इधर क्वेश्चन दिया हुआ है, राज्य मंत्री परिषद अपने पद पर बना रहता है प्रसाद पर्यंत, तो राज्यपाल। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रानीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य को स्पेस का टाइगर रिजर्व क्या है? यहाँ ऑप्शन ये कट रहा है, पूरा सेंटेंस नहीं है। तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों उत्तर प्रदेश। क्या है? उत्तर प्रदेश। इधर से अपन क्वेश्चन देखते हैं, ये देखिएगा मैथ का क्वेश्चन है, यदि P की आय Q से 40 प्रतिशत अधिक है तब Q की आय P से कितनी प्रतिशत कम होगी? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों 28 सही चार बटा सात प्रतिशत। तो ये आपका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्यतः 32 बिट कंप्यूटर में कौन सी संख्या प्रणाली पालन किया जाता है? तो इसका राइट आंसर आपका दोस्तों दो। अगला क्वेश्चन है, तीस्ता व दिहांग नदी के बीच हिमालय जाना जाता है किस नाम से? असम हिमालय के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालीबंगा का उत्खनन कार्य, कालीबंगा का उत्खनन कार्य कितने स्तरों पर किया जा रहा है? तो कितने स्तर हैं? पांच स्तर हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बरखान स्थलाकृतियां निम्न में से किस भौतिक प्रदेश से संबंधित है? तो उस भौतिक प्रदेश का नाम क्या है दोस्तों? मरुस्थलीय प्रदेश के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने अमीर खां को किस वर्ष टोंक के नवाब की मान्यता प्रदान की? तो 1817 ईस्वी इसका सही आंसर है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, विंडोज 10 कौन सा फाइल सिस्टम प्रयोग करता है? तो उसका क्या नाम है? NTFS। क्या नाम है? NTFS। Next question है, रम्मत लोकनाट्य राजस्थान के किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ये कौन से क्षेत्र में किया जाता है रम्मत? बीकानेर जिले में। चलिए अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं दोस्तों, ये देखिएगा, Rajasthan spinning and weaving mill कहाँ पर स्थापित की गई है? तो कहाँ पर स्थापित है ये? भीलवाड़ा जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कूट भाषा दी हुई है, रीजनिंग का क्वेश्चन है, एक शब्द कूट भाषा के रूप में आपको मिलेगा। अगर उसको जैसे DEBTOR को DGFTOTQV लिखा जाता है तो उसी भाषा में ENWRAP को क्या लिखा जाएगा? तो ये इसमें आपका राइट आंसर बी होगा, YPGRCT, ये आपका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, थेवा कला के लिए प्रसिद्ध परिवार कौन सा है? कौन सा परिवार है? सोनी परिवार है, वो थेवा कला के लिए जाना जाता है। साइन थीटा कोस थीटा ग्यारहवीं बारहवीं से रिलेटेड क्वेश्चन है, दसवीं क्लास में भी ये पूछा जाता है। तो इसमें आपका आंसर सही क्या है? वन आपका आंसर निकल के आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न अक्षरों के समूह में से कौन से अक्षरों के समूह को समतल दर्पण से पार्श्व परिवर्तन का असर नहीं होता है? जैसे एच ओ एक्स हैं, उनको अगर आप दर्पण में देखोगे, समतल दर्पण में, तो इनमें किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होने वाला है। तो ये शब्द है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाख कीट के किस भाग से लाख का स्त्रवण होता है? तो त्वचा, इसका राइट आंसर त्वचा होगा। अगला क्वेश्चन है, एक मानव कायिक कोशिका में गुणसूत्र होते हैं, कितने होते हैं? मानव का मानव कायिक कोशिका में कितने गुणसूत्र होते हैं? छियालीस इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वस्थ बैक्टीरिया जो जठरांत्र नली में बी कॉम्प्लेक्स विटामिन को संश्लेषित करता है वह है ई कोलाई। क्या है? ई कोलाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के मरु क्षेत्र हेतु जल पुनर्गठन परियोजना का वित्त पोषण किस एजेंसी ने किया है? उस एजेंसी का क्या नाम है दोस्तों? New development bank. क्या नाम है? New development bank. Next question है, मध्यम पुरुष सर्वनाम का प्रयोग किस वाक्य में किया गया है? तो चार वाक्य आपके सामने हैं, इसमें आप बीमार हो गए थे, ये सही आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शब्द दिया गया है, उसके लिए सही परिभाषिक शब्द है कौन सा है? परिपूर्ति। क्या नाम है? परिपूर्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में राज्य की दूसरी लेपर्ड सफारी शुरू की गई है? तो राजस्थान के किस जिले में की गई है? जयपुर जिले में। अभी आरपीएससी सेकंड ग्रेड की एग्जाम हुई थी, उसमें भी लेपर्ड से संबंधित क्वेश्चन आया था। और अभी इसके अलावा शेखावाटी क्षेत्र में भी लेपर्ड सफारी शुरू की जाने की संभावना है, वहाँ भी घोषणा हो चुकी है, तो वहाँ वो क्वेश्चन भी आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीताबाड़ी में किस जनजाति से संबंधित मेला बढ़ता है? किस जाति से संबंधित मेला बढ़ता है? सहरिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर परियोजना वानिकी project overseas economic cooperation fund का संयुक्त साहस है। तो भारत और जापान ये दोनों मिलकर इसका निम्नलिखित में से दो राष्ट्र के बीच ये समझौता हुआ है। तो जो राष्ट्र है उनका नाम है भारत और जापान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिशर ट्रॉप संश्लेषण में काम आने वाले मुख्यतः उत्प्रेरक है। तो जो ऑप्शन दिए हुए हैं कोबाल्ट, लोहा, रूथेनियम, ये तीनों है वो काम आते हैं। तो ऑप्शन आपका क्या होगा? सी, दिए गए सभी। चलिए अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं, इलेक्ट्रॉन्स ने ही प्रतिस्थापन अभिक्रिया का उदाहरण है। तो आपका बी ऑप्शन सही होगा इसमें, बेंजीन का नाइट्रीकरण। क्या है? बेंजीन का नाइट्रीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक सीधी रेखा पर आसन्न कोण पाँच अनुपात चार के अनुपात में है, तब छोटे कोण का मान कितना होगा? तो इसका आपका सही आंसर होगा दोस्तों 80 डिग्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अहीरवाटी बोली मुख्य रूप से राजस्थान के किस जिले में बोली जाती है? अहीरवाटी बोली दोस्तों अलवर जिले में बोली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शब्द में द्वंद्व समास नहीं है? नेगेटिव क्वेश्चन बन रहा है, नहीं है दिया है। ज़्यादातर बच्चे क्या करते हैं, स्पीड में क्वेश्चन को पढ़ते हैं और नहीं है की जगह वो है कर देते हैं और पहला ही ऑप्शन गलत कर बैठते हैं या दूसरा कर देते हैं, दाल रोटी जीवन मरण कंदमूल। तो ये तो क्या है, द्वंद्व समास है और शुभागमन ये द्वंद्व समास नहीं है। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसका राइट आंसर क्या होगा? शुभागमन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावर पॉइंट में प्रेजेंटेशन बनाने के लिए पेज कहलाता है, उस पेज का नाम क्या कहते हैं? आप अगर कॉलेज में प्रेजेंट करते हो, स्लाइड बनाते हो, तो उस एक एक स्लाइड निकलती रहती है ऑटोमेटिक, या डिजिटल बोर्ड पे आजकल जो गुरुजी पढ़ाते हैं उनमें भी आपने देखा होगा कि साथ साथ में क्या है, नेक्स्ट पेज निकलता रहता है, स्लाइड निकलती रहती है। तो वो पहले से क्या करते हैं, उसको तैयार करके लाते हैं प्रेजेंटेशन के लिए। तो उसका क्या कहते हैं, उसको पावर पॉइंट के प्रेजेंटेशन बनाने के पेज को क्या कहा जाता है, स्लाइड कहा जाता है। आपको ध्यान रखना है और इसका राइट आंसर क्या है, स्लाइड है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ कुछ ये क्लियर दिखाई नहीं दे रहा है। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कब लागू हुआ? तो ये हुआ सितंबर 2005 के अंदर। चलिए अगला क्वेश्चन है, एक छः मीटर ऊंचा खंभा जमीन पर दो रूट तीन मीटर लंबी छाया डालता है, उसी में सूर्य का उन्नयन कोण कितना बनेगा? तो साठ डिग्री का कोण बनेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीस, तीस, सत्तावन और अठहत्तर में से कौन सी संख्या घटाई जाए कि उसका शेष संख्या समानुपाती हो? तो छह घटाना पड़ेगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित श्रेणी में लुप्त शब्द है, एक श्रेणी दी गई है आपको और आगे क्वेश्चन मार्क दिया है कि यहाँ पर क्या आने वाला है, तो 85 के बाद में क्या आएगा, 100 आएगा। जैसे सैंतीस, चालीस, पैंतालीस ऐसे ऐसे संख्या ये बढ़ती जा रही है, तो आगे आप देखोगे तो आपका 100 आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, अवतल लेंस में प्रतिबिंब हमेशा होता है। अवतल लेंस में प्रतिबिंब हमेशा कैसा बनता है? सीधा और आभासी बनता है। तो साइंस के क्वेश्चन भी अच्छे खासे पूछे गए हैं। साइंस में जैसे विटामिन्स वाला है, ब्लड रिलेशन वाला है, तो इस टाइप के टॉपिक्स हैं आपको क्लियर करने हैं। <coughs> अगला है, उथर पर फूस न होना मुहावरे का अर्थ है अत्यंत गरीब होना। आपका ये राइट आंसर क्या है? अत्यंत गरीब होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कई सूचियों में डाटा बदल जाता है तब सभी सूचियां अपडेट नहीं होती है, इसकी वजह से क्या हो जाता है? डाटा इंस्टेंसी हो जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठहत्तर हजार का छः सही दो बटा तीन प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से नौ माह का साधारण ब्याज कितना होगा? तो ब्याज ब्याज का जो काम करते हैं उनको ये टॉपिक पूरा क्लियर रहता है। चलिए मैं आपको यहाँ बता देता हूँ, इसमें उनचालीस सौ रुपये सही आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से गो का अनेकार्थ शब्द समूह है स्वर्ग, सूर्य, बेल। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से कार्यक्रमों का अकाल राहत से सीधा संबंध है? तो मरुस्थलीय विकास कार्यक्रम और सूखा संभावित क्षेत्रीय कार्यक्रम दोनों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाथी परियोजना कब शुरू हुई? सॉरी ये कुछ हाथी दिख रहा है मेरे को, क्लियर दिखाई नहीं दे रहा है। इसका राइट आंसर है दोस्तों फरवरी उन्नीस सौ बानवे। चलिए आगे का क्वेश्चन अपन देखते हैं।
क्वेश्चन है, बाड़मेर जिले में अच्छी किस्म के लिग्नाइट के विक्षेप कहाँ मिले हैं? तो उस स्थान का क्या नाम है दोस्तों? कपूरड़ी। क्या नाम है? कपूरड़ी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं। आकृतियों से संबंधित क्वेश्चन है, तो इसमें सही आकृति ऐसी बनेगी, आपके सामने ये है और राइट आकृति आपको दोस्तों ये मिलेगी, ऑप्शन ए आपका सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक नवंबर 2022 को किस संस्थान द्वारा फोकल हेवी रॉकेट लॉन्च किया गया था? तो उसका क्या नाम है? स्पेस एक्स कंपनी के द्वारा। किसके द्वारा? स्पेस एक्स कंपनी के द्वारा। चलिए अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं। ये क्वेश्चन है, the power of artificial intelligence कहा जाता है, किसको कहा जाता है? जॉन मकार्थी को। किसको कहा जाता है? जॉन मकार्थी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आठ कीवी चालीस रुपए में बेचकर एक आदमी को बीस प्रतिशत का मुनाफा होता है, तीस रुपए में कितने कीवी बेचकर उसे बीस प्रतिशत का लाभ हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों आपका चार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक ऑटो इम्यून रोग है? इसका राइट आंसर है रूमेटाइड आर्थराइटिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एस वर्ड में डॉक्यूमेंट्स को सेव करने की शॉर्टकट है। शॉर्टकट अगर आपको ध्यान है, कंप्यूटर में अगर आप काम करते हो तो आइए आपका ऑप्शन सही हो सकता है। कंट्रोल प्लस एस, कंट्रोल और एस को एक साथ दबाओगे तो आपकी जो फाइल है वो डॉक्यूमेंट्स है सेव हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य को जानने के लिए नासा द्वारा प्रक्षेपित अंतरिक्ष व आगे ऑप्शन दिया है वो कुछ दिखाई नहीं दे रहा क्वेश्चन में, तो इसका राइट आंसर होगा पार्कर सोलर प्रोब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बीकानेर के राठौड़ री ख्यात के लेखक कौन थे? बीकानेर के राठौड़ री ख्यात बनाई थी, उनके लेखक हैं दयाल दास। क्या है? दयाल दास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल शासकों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंधों के कारण जयपुर के कछुआ शासकों द्वारा जारी किए गए सिक्के क्या कहलाते थे? झाड़शाही। उन सिक्कों को क्या कहते थे? झाड़शाही। मैथ का क्वेश्चन है, यदि two x minus three y बराबर सेवेंटी नाइन तथा x plus six y equal forty seven हो तो x minus Y का मान क्या होगा? तो इसका राइट आंसर आपका दोस्तों चालीस।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर प्रज्ञानंद किस खेल के प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं? तो उस खेल का नाम है शतरंज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, fill in the correct correct one जो वर्ड आपको इसमें मैच करवाना है, both Mansi and Milli knocking the answer, इसका राइट आंसर आपका क्या है? नोकिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस हड़प्पाकालीन स्थल से सूचना पट अभिलेख का साक्ष्य मिला है? तो हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन हर परीक्षा में पूछे गए हैं, तो इस सभ्यताओं की जानकारी भी आपको पढ़नी है। चलिए अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर आपका दोस्तों धोलावीरा। क्या नाम है? धोलावीरा नाम है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल में कौन सा ऑपरेटर एब्सोल्यूट सेल रिफ्रेशिंग के लिए प्रयोग किया जाता है? तो उसका सिंबल दोस्तों डॉलर के निशान के जैसा होगा, वो आप देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बयालीस मीटर व्यास के वर्ताकार घास के मैदान में बाहर चारों ओर 3.5 मीटर चौड़ा रास्ता है। रास्ते में चार रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से कंकड़ बिछवाने का खर्च क्या होगा? तो उसका राइट आंसर है दोस्तों दो हज़ार दो रुपये आपका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, choose the word that is nearest in the meaning to the underline word. तो एक मीनिंग दिया हुआ है, उसका राइट आंसर आपका दोस्तों होगा इनकोसिस, इनोकोस होगा इसका राइट आंसर। चलिए यदि निम्नलिखित शब्दों को वर्ण क्रमानुसार व्यवस्थित किया जाए तो कौन सा शब्द मध्य में आएगा? ये कुछ शब्द दिए गए हैं, उनको वर्ण अल्फ़ाबेट के अनुसार अगर सेट किया जाए तो कौन सा शब्द जो बीच में आएगा? तो check, C H E Q, ये आपका बीच में आएगा। पांच शब्द दिए हुए हैं तो चेक आपका बीच में आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पुत्र एवं उसके पिता की आयु का अनुपात एक अनुपात चार है तथा उनकी आयु का गुणनफल है एक सौ छियानवे है, तो पाँच वर्ष बाद उनकी आयु में कितना अनुपात हो जाएगा? तो इसमें आपको ये बताना है और ये आपका राइट आंसर दोस्तों होगा चार अनुपात ग्यारह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन राजस्थान में गिद्ध संरक्षण के लिए अनुसंधान कार्य कर रहा है? तो कौन कर रहा है? डी ऑप्शन आपका सही है, दाऊलाल बोरा। कौन कर रहा है? दाऊलाल बोरा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक घन की सभी सतहों को लाल रंग से रंगा गया है, इससे 125 सेंटीमीटर समान घनों में काटा जाए, कितने घनों की तीन सतहों को रंगा गया है? तो उसमें आपका आंसर होगा आठ। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य हस्तकरघा विकास निगम किस वर्ष में संविधित हुआ था? तो उस वर्ष का नाम है उन्नीस सौ चौरासी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल 400 अंडर रूट तीन वर्ग मीटर है तो इसका परिमाप क्या होगा? 120 मीटर। क्या होगा? ऑप्शन आपका डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, choose the most apt English translate of the following sentence. वह बाल बाल बच गया, इसका हिंदी में अगर ट्रांसलेट करोगे तो इसका राइट आंसर आपका ए होगा, he had a narrow escape. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैल्यू निकालनी है आपको, मान निकालना है, लॉग का मान निकालना है, तो इसका आपका राइट आंसर होगा एक बटा तीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लूटेन मुक्त आहार उन रोगियों के लिए प्रस्तावित किया जाता है जो पीड़ित हैं। किन के लिए होता है? सीलिएक रोग से जो पीड़ित हैं उनके लिए ग्लूक रोग है वो प्रस्तावित किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक धातु जो एक नाभिकीय कार्बोनिल नहीं बनाती है वो उस वो कौन सी है? वी, आपका सी ऑप्शन सही होगा, वी वेरियम धातु, क्या नाम है इसका वो देख लेना आप। निम्नलिखित में से किस पादप से रेशे, तेल एवं चारा प्राप्त होता है? तो उसका क्या नाम है? कपास। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाद्य श्रृंखला के अनुसार मनुष्य होता है उपभोक्ता। क्या होता है? मनुष्य उपभोक्ता होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञापन के विषय में असत्य कथन है। असत्य कथन कौन सा है? किसी सार्वजनिक सभा के लिए कर्मचारियों को आदेश दिया जाता है। क्या दिया जाता है? आदेश दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यपाल की अनुपस्थिति में उनके दायित्वों का निर्वहन कौन करता है? उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं, वो राज्यपाल की अनुपस्थिति में उनके दायित्वों का निर्वहन करते हैं। एक ये गणित का क्वेश्चन है, इसमें राइट आंसर आपका होगा छः। यहाँ पर ये क्या है, क्लियर दिखाई नहीं दे रहा। निम्नलिखित पाए चित्रों के अनुसार कार्यरत पांच विभिन्न शिक्षकों को प्रदर्शित किया गया है, संकायों के शिक्षकों को प्रदर्शित किया गया है। यदि महाविद्यालय में कुल 108 शिक्षक हैं तब कला विधि एवं शिक्षा के कुल शिक्षक शेष दो संख्याओं कितने आर्थिक है? तो इसमें आपका ये दोस्तों ऑप्शन नंबर बी जिसमें छः लिखा है वो सही होगा। अगला क्वेश्चन है, स्वामी दयानंद सरस्वती का संबंध राजस्थान के किस जिले से रहा है? तो अजमेर जिले से रहा है। राइट आंसर आपका यह होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो या अधिक राज्यों के लिए संयुक्त लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्यारे दोस्तों, इक्यानवे अट्ठावन उनचास का वर्गमूल कितना होगा? तो ऑप्शन नंबर सी जिसमें नौ सौ सत्तावन लिखा है वो आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं, भारतीय संविधान में संघीय प्रथा कुछ ऐसा क्वेश्चन है तो इसमें ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा। कहीं भी परगवत क्या लिखा है वो यहाँ कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो या ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा। इसके अलावा आगे अपन देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, शब्द संकर ओज किसने प्रस्तावित किया था? जी एस सल 1914 में, जी एच सल के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक एक शब्द का सही संधि विच्छेद क्या है? एक प्लस एक। एक एक जो शब्द है उसका सही संधि विच्छेद आपका क्या होगा? एक प्लस एक। किस शब्द में अव्ययी भाव समास नहीं है? तीन शब्द है उनमें तो अव्ययी भाव समास है लेकिन एक में नहीं है, वो शब्द कौन सा है? सज्जन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोष्टक एक्स की घात चार plus five x cube plus six x square बराबर है, तो इसका राइट आंसर दोस्तों आपका होगा option number D, x square कोष्टक एक्स प्लस थ्री कोष्टक बंद, फिर कोष्टक शुरू एक्स प्लस टू, ये डी ऑप्शन आपका इसमें सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान पेट्रोजोन कहाँ पर स्थित है? तो ये बाड़मेर जिले में स्थित है। नेक्स्ट और अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, पोर्ट्रेट एंड लैंडस्केप विकल्प है, पेज ओरिएंटेशन का विकल्प है। तो दोस्तों ये जो कल 5 फरवरी 2023 को Evening Shift में जो एग्ज़ाम हुई थी उसके जो Answer key थी वो मैंने एक एक क्वेश्चन आपको बताए हैं। इसकी पीडीएफ भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, यूट्यूब में नीचे लिंक लगा दूंगा इसका। इसमें क्या है, ये कुछ क्लियर क्वेश्चन नहीं थे, फिर भी मैंने आपको बताने की कोशिश करी है। और दोस्तों अगर आप किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हो तो हैंड रिटन नोट्स पढ़ रहे हो, घर बैठे आपको तैयारी करनी है तो आप Infusion Notes से घर बैठे हैंड रिटन नोट्स पढ़ सकते हो। CET twelfth level, tenth level, sorry twelfth और graduation level, IAS, RS, constable, SSC की जितनी भी एग्ज़ाम्स होती है उन सब के हमारे पास नोट्स अवेलेबल हैं और हम जो नोट्स बनाते हैं उसमें अच्छा खासा रिजल्ट भी आ रहा है। और अभी जो एग्ज़ाम हो जाएंगी ये सारी, उनके बाद में एक एक वीडियो आपके साथ शेयर करूंगा कि किस शिफ्ट में कितने क्वेश्चन हमारे नोट्स में से मिले थे। इसके अलावा भी मैंने यूट्यूब के ऊपर एक वीडियो बना रखा है कि CET ग्रेजुएशन लेवल में Infusion Notes में से कितने क्वेश्चन मिले, आरएस एग्ज़ाम में कितने क्वेश्चन मिले, वो भी आप विथ प्रूफ देख सकते हो। क्वेश्चंस कहाँ से पूछा गया हमारे नोट्स में से, वो भी यहाँ पर बताया जाता है। इस पेज से इतने नंबर पेज से ये क्वेश्चन पूछा गया है, विथ प्रूफ आपको क्वेश्चन मिलने वाला है। अगर आप सूचना सहायक है, R S, L D C, high court, किसी भी प्रकार की जो प्रतियोगिता परीक्षाएं होती हैं उनकी तैयारी कर रहे हो तो आप Infusion Notes के हैंड रिटन नोट्स घर बैठे पढ़ें। इसमें आपसे किसी भी प्रकार का डिलीवरी चार्ज नहीं लिया जाएगा, केवल आपको नोट्स की प्राइस ही देनी है। अगर आपको ऑर्डर नहीं करना है आता है तो आपको केवल क्या करना है, ये जानकारी आपको भरनी है। उसके बाद में आपको हमारी काउंसलिंग टीम के द्वारा फ्री में काउंसलिंग दी जाएगी। आपका नाम, फ़ोन नंबर और आप किस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, अगर एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो आप भर दो, वरना इसको खाली छोड़ सकते हो। इसके बाद में आपको क्या करना है, सबमिट करना है। उसके बाद में हमारी टीम के जो एक्सपर्ट हैं, काउंसलर हैं, वो आपको उस एग्ज़ाम के बारे में कंप्लीट जानकारी देंगे। और आप ऑर्डर करते हो, मान लो प्रीपेड ऑर्डर दे देते हो, तो उसमें आपको दस परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी हमारी टीम की ओर से दिया जाएगा। किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए आप संपर्क करें और कॉल कर सकते हैं। वेबसाइट को विजिट करें Infusion Notes डॉट कॉम। धन्यवाद। और अभी जो आगे एग्ज़ाम होगी ग्यारह फरवरी, उसके आंसर के भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। धन्यवाद। तब तक के लिए बने रहिए।